नक्षत्रों का योग बनता है प्रकृति का संयोग बनता है तब आता है कुम्भ चलो कुम्भ चलें कुम्भ जिसका अर्थ होता है घड़ा और वो घड़ा जो समुद्र मन्थन के दोरान अम्रित से भरा हुआ निकला था और अम्रित जहां जहां छलका वहां वहां 12 वर्षों पर कुम्भ और 6 वर्षों पर अर्ध कुम्भ लगता है कुम्भ के पावन समय में नदियों की धारा अम्रित मई एवं ओशदी युक्त हो जाती है जिसमें सनान करने से इंसान रोगमुक्त होता है एवं उसे स्वर्ग की प्राप्ति होती है गरहों के संयोग से ये महा संयोग इस बार प्रयाग राज की पावन धर्ति पर हुआ है तो चलिए भक्तों उसी पावन कुम्भ की पावन कथा सुनते हैं जिसे आपकी सेवा में प्रस्तुत कर रहे हैं वेब म्यूजिक गंगाय मुनामा सरस्वति के चरणों में शीश जुकाते हैं तीर्थ राज परियाग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं गंगाय मुनामा सरस्वति के चरणों में शीश जुकाते हैं तीर्थ राज परियाग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं देव राज से रिशिदुर्वासा ने एक बार मुलाकात की खुश हो करके इंद्र देव को पुश्प दिये परिजात की बोले लक्ष्मी का प्रसाद है रखना इसे संभाल के सब दिन इसकी पूजन करना पूजा ग्रिह में डाल के स्वर्ग सदा खुश हाल रहेगा रिशिवर यही मनाते हैं तीर्थ राज पर याग तुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं तीर्थ राज पर याग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं एहंकार में इंद्र ने डाला दुर्वासा की बात को हाथी के पैरों के नीचे फेक दिया परिजात को देखा जब अभिमान इंद्र का दुर्वासा गुसा आए है श्राप दे दिया देव राज को गुसा रोक न पाए है दानव छीने स्वर्ग इंद्र से दानव छीने स्वर्ग इंद्र दर दर की ठोकर खाते हैं तीर्थ राज परियाग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं रतन चतुर दश लेके लक्षमी चली गई पाताल में देव और दानव चाहते थे सब कुछ पाना हर हाल में भोले दानी बात समझ गए सुर असुरों के अंदर का अमरित का लश निकल कर आया मन्थन हुआ समंदर का अमरित का लश जयंत ले भागे जो इंद्र पुत्र कहलाते हैं दीरत राज प्रयाग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं दीरत राज प्रयाग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं भागता देखे जयंत को दानों बड़ा भीशन संग्राम हुआ बारह दिन तक जंग चला तब जाके सहमति आम हुआ बरबर भाग में बटेगा अमरित समझोता सरयाम हुआ छीना जपटी में अमरित छलका चारो तरफ को हुराम हुआ चार जगह धरती पे गिर गया जहां पे कुम्भ नहाते हैं दीरत राज प्रयाग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं तीत राज परयाग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं प्रयाग उजैन नासिक में छलका और गिरा हर द्वार में तभी से पावन तिर्थ बन गए चारो इस संसार में जो भी करे असनान कुम्भ में पाप सभी कट जाते हैं रोग कस्ट सभी दूर हो जाते मनवांचित फल पाते हैं वेद पुरान बखाने महिमा पापी भी तर जाते हैं तीर्थ राज पर याग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं तीर्थ राज पर याग कुम्भ की पावन कथा सुनाते हैं